Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी super tasty super quick recipe है mishri mawa. जी हाँ, मतलब एकदम झटपट बनकर तैयार हो जाती है मिठाई, और दिवाली पे आप जब बनाएंगे ना तो बहुत ही जल्दी से ये बनकर तैयार हो जाएगी। तो इसके लिए आप ले लें एक किलो mawa. मैंने यहाँ पे पाँच किलो लिया है, मैंने अर्नव के बर्थडे पे बनाया था ये, तो इसलिए ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया था। तो पाँच किलो mawa लिया था मैंने। आपको जितना क्वांटिटी में बनाना है उतना mawa ले लें और उसको इस तरीके से क्रम्बल करना है, मतलब तोड़ना है उसको अच्छे से, एकदम खिला खिला कर लेना है, ताकि जब आप इसको गर्म करेंगे तो ये आसानी से गर्म हो जाए। अब हम इसको गर्म करेंगे, मतलब mawa एकदम गर्म हो जाना चाहिए, तब तक हमें इसे चलाते हुए गर्म करना है, क्योंकि ये बहुत जल्दी तले में चिपक जाता है। तो कंटिन्यू आपको चलाते रहना होगा, और कम क्वांटिटी में बनाएंगे तो आपका जो mishri mawa है वो बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। मैंने थोड़ा सा ज़्यादा बनाया था इसलिए मुझे तकरीबन आधा घंटा लगा था, बट आप कम क्वांटिटी में बना रहे हो तो आपका दस से दस मिनट में ही हो जाएगा I think. और फिर बस ये देखिए गर्म हो गया है अच्छे से, तो इस तरीके से थोड़ा सा ये ढीला पड़ गया है। और बस इसमें अब क्या करेंगे, हम चीनी मिलाएंगे। तो जैसे मतलब पाँच किलो मावे के के हिसाब से मैंने एक किलो चीनी मिलाई है। तो अगर आप एक किलो mawa ले रहे हैं तो दो सौ ग्राम के आसपास चीनी काफ़ी है। ज़्यादा मीठा नहीं चलता है इन चीज़ों में, एकदम ठीक रहता है। मतलब एक किलो मावे पे दो सौ ग्राम चीनी काफ़ी है। बट फिर भी अगर आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो थोड़ी सी और डाल सकते हैं, कम चाहिए तो थोड़ी कम डाल सकते हैं, बट ये परफेक्ट रेशियो है। मैंने पाँच किलो मावे में एक किलो चीनी डाली थी और वो काफ़ी मतलब सही था मीठा, बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं था, बहुत कम मीठा भी नहीं था, एकदम परफेक्ट मीठा बना था। तो आप भी उसी अकॉर्डिंग डाल लें और बस इसको चलाते रहना है जब तक कि चीनी जो है अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती। देखिए इस तरीके से। और जब चीनी मेल्ट हो जाती है उसके बाद तीन चार मिनट आप चला लें उसको, चलाते हुए पकाएं। और उसके बाद हम डाल देंगे इलायची पाउडर। ड्राई फ्रूट्स आप अगर खूब सारे ड्राई फ्रूट्स कटे हुए डालना चाहते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, अदरवाइज़ मेरी तरह आप पिस्ता और बादाम की कतरन डाल सकते हैं। तो ये लीजिए मैंने डाल दिया इसमें इलायची पाउडर। और इसको भी पहले ये इलायची पाउडर मैंने पूरे mishri mawa में मिक्स करने के लिए डाला है, तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो पूरा फ्लेवर इसके अंदर आ जाता है। और उसके बाद लास्ट में और हम डालेंगे ताकि खुशबू और अच्छे से आए जब भी हम <laughs> किसी को सर्व करें तब तक। और ये लीजिए मैंने तकरीबन दो दो चम्मच पिस्ता और बादाम की कतरन इसमें डाल दी हैं। इनको अच्छे से मिला देंगे हम। ये लीजिए, पूरे mishri mawa में आपकी कतरन आ गई है। आप चाहें तो काजू, किशमिश, बादाम, पिस्ता इन सबको फाइनली ऐसे चॉप करके भी डाल सकते हो, वो भी अच्छा लगता है। आप अगर आप ड्राई फ्रूट्स खूब सारे खाना चाह रहे हो तो, अदरवाइज़ इतना भी काफ़ी है। काफ़ी अच्छा लगा था ये, बहुत ही जल्दी बहुत ही इजीली बनकर तैयार हो गई थी ये मिठाई और सबको इतनी पसंद आई थी। तो आप ज़रूर इसे ट्राई करना इस दिवाली और मुझे बताना आपको ये मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये एकदम बनकर तैयार है। अभी आपको थोड़ा सा ढीला लग रहा है, लेकिन जब ये ठंडा होगा ना उसके बाद थोड़ा सा टाइट होगा और काफ़ी अच्छा लगेगा खाने में। तो आप ज़रूर ट्राई करना इससे और मुझे बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching my video.